Uttarakhand के Haldwani में 4000 परिवारों को नोटिस जारी किया गया है। अवैध अतिक्रमण के चलते उनके घर को गिराने का खतरा बरकरार है। आज supreme court में सुनवाई होनी है। हमारे साथ Haldwani के ही विधायक सुमित हृदयेश और मैंगलोर से विधायक काजी निजामुद्दीन है। पूरा Uttarakhand कांग्रेस दिल्ली आया हुआ है। supreme court में तगड़ी पैरवी करने के लिए आज दिल्ली पहुंचे हुए हैं। सुमित हृदयेश जी, आप लोग किस तरीके से पैरवी करवा रहे हैं जिससे कि जो तमाम सारे रिहाइश लोग हैं वो वहां पे बच सके?
देखिए, कानूनी पैरवी तो हमारे आदरणीय सलमान खुर्शीद जी, जो कि इस देश के सर्वोच्च वकीलों में से और जिनका वकालत का अनुभव इतने वर्षों का है, वो करेंगे। और तो कानूनी पैरवी एक सबूतों की जो चट्टान है उसको लेके हम supreme court में बड़ी आशा के साथ जा रहे हैं। और न्यायपालिका की जो कार्यप्रणाली है और जो न्याय की प्रक्रिया इस देश की और संविधान जो संरक्षण देता है अपने नागरिकों को, इन सारे विश्वासों के साथ हम इस न्याय के मंदिर में जा रहे हैं। आस्था है हमें न्याय के मंदिर में, हमारा विश्वास है कि जो सबूत हमारे पास है और जिस हक से हम वहाँ जा रहे हैं, और हमारा विश्वास है कि हमारी जीत होगी वहाँ से।
सर, अगर बात करें तो बीजेपी ये कह रही है कि Uttarakhand की सरकार इसमें पार्टी नहीं बनेगी। जो supreme court का फैसला आएगा, जो नैनीताल हाईकोर्ट का फैसला है, उसको केवल इंप्लीमेंट करवाएगी।
यही तो सबसे बड़ा दुर्भाग्य है कि Uttarakhand राज्य के मुख्यमंत्री Uttar Pradesh की परिसंपत्तियों के बंटवारे में वाहवाही लूटने का प्रयास करते हैं और खुद स्वयं अपनी जो भूमि, नजूल भूमि, मैंने लगातार आपके चैनलों पे बोला कि जितने महानगर हमारे हैं Uttarakhand में विशेष सत्तर फीसदी वहाँ पे भूमि जो है नजूल भूमि है, जो सरकारी भूमि है जहाँ पे लोग निवास करते हैं, और जो रेलवे कह रही है वो अपनी भूमि है वो भी नजूल है, और इसके प्रमाण हैं कई सारे जो कि supreme court में पेश करे जाएंगे। तो न्यायिक प्रक्रिया जो मैंने जैसा आपसे कहा उस पर हमें पूर्ण विश्वास है कि हमारे को ज़रूर रिलीफ मिलेगा। चार हज़ार तीन सौ पैंसठ मकान जो इसमें जद में आ रहे हैं, सरकारी स्कूल, सरकारी अस्पताल, तो बहुत लोगों की प्रार्थनाएं, दुआएं हैं और सारे समाज के देखिए इसमें एक रंग देने का प्रयास करा जा रहा है, क्योंकि आजकल धार्मिक उन्माद फैला के भारतीय जनता पार्टी जिस प्रकार से राज करने में सफल हो पा रही है, राजनीति करने में सफल हो पा रही है, तो ये मिथ्या भी कहीं ना कहीं टूटना ही चाहिए, ऐसा मेरा विश्वास है। तो न्यायपालिका पे पूरा भरोसा है और प्रार्थना करते हैं कि वहाँ से हम रिलीफ मिलेगा।
मुझे एक चीज़ और आपसे जानना चाहेंगे, क्या आप लोग पीड़ित परिवार की ओर से केस लड़ेंगे या कांग्रेस पार्टी खुद इसमें पार्टी बन के supreme court में अपील करेगी?
नहीं नहीं, देखिए अपेलेंट तो जो है वो जो हमारा केस है Sharafat Khan versus Union of India, तो वहीं के व्यक्ति हैं, निवास करते हैं, वही पार्टी है। हाँ, लेकिन अवश्य कांग्रेस की तरफ से सलमान खुर्शीद जी वकील हैं। पूरी कांग्रेस पार्टी उनको बहुत धन्यवाद देती है दिल की गहराइयों से कि उन्होंने ऐसे अहम समय पे इतना साथ दिया, इतना समय निकाला, इतने अपना उनका बिजी स्केड्यूल है उसके बावजूद पूरी तन्मयता के साथ उन्होंने इस लड़ाई को लड़ा है, तो इसलिए हम बहुत आभार प्रकट करते हैं।
काजी निजामुद्दीन जी, आपसे एक बात जानना चाहेंगे, क्योंकि इसको धार्मिक रंग भी दिया जा रहा है, कहा जा रहा है कि अल्पसंख्यक वर्ग वहाँ पे बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा मस्जिदों का निर्माण भी हो गया है, तो इस बात को लेकर भी काफ़ी ज़्यादा प्रचारित किया जा रहा है।
शिशु मंदिर वहाँ है, शिव जी का मंदिर वहाँ है, साहू धर्मशाला है, दो इंटर कॉलेजेस हैं, दो डिग्री कॉलेजेस हैं, क्या क्या प्रमाण चाहिए आपको? कोई अल्पसंख्यक बहुसंख्यक की बात नहीं होती। जो इस देश का नागरिक है उसको अधिकार है यहाँ छत हासिल करने का। और ये सरकार जो मौजूदा मोदी जी की सरकार और हमारी राज्य सरकार है, वो लगातार कहते हैं कि हर बेघर को छत देगी और जिनके सर पर छत है उनसे छत लेने की बात आप कर रहे हैं। तो इसमें धार्मिक विषय ही नहीं है। हम लोग तो किसी के भी घर को उजाड़ने की बात नहीं करते और अगर किसी कारणवश किसी को विस्थापित करना भी, हटाना भी पड़े तो उसको विस्थापित करने की बात करें तो ये तो राज्य सरकार की जिम्मेदारी है कि कोई भी व्यक्ति जिसके पास घर नहीं है उसको घर मुहैया कराए और जिसके पास घर है उसके घर की हिफाजत करना राज्य सरकार की जिम्मेदारी है और उनको ये जिम्मेदारी कोर्ट में जाकर निभानी चाहिए।
उत्तराखंड के बीजेपी प्रभारी दुष्यंत गौतम, उन्होंने कहा है कि जो नैनीताल हाईकोर्ट का आदेश है उसके तहत हम अतिक्रमण हटवाएंगे, क्यों अतिक्रमण करके घर बनवाया गया है और जो लोग विस्थापित होंगे उनके रहने और खाने के इंतजाम हम करेंगे, उन्होंने ऐसा बयान दिया है।
अगर किसी भी देश की आबादी जहाँ है, चाहे वो गांव हो, नगरीय क्षेत्र हो, अगर वहाँ के कागज़ों की छानबीन करके कोई भी एसएलपी किसी भी कोर्ट में डाल दी जाए तो तमाम ऐसे लोग मिलेंगे दिल्ली से लेकर और चेन्नई तक कि वो बहुत सारे लोग हज़ारों लाखों तादाद में घर ऐसे होंगे जो बेघर होंगे। कोई तालाब में बनाए, कोई नजूल की ज़मीन में बनाए। ये तो बनते हुए उस टाइम देखना चाहिए जिस टाइम अब अगर शत्रु संपत्ति वहाँ घोषित हुई थी तो रेलवे की संपत्ति को शत्रु संपत्ति राज्य सरकार ने उस टाइम कैसे घोषित की, और अगर घोषित की तो फिर उसको ऑक्शन कैसे किया? तो जिस बंदे ने ऑक्शन लिया उसने तो राज्य सरकार की जिम्मेदारी है ना उसको वो संपत्ति वापस लौटाने की, उसकी उसकी गार्जियन जिम्मेदार तो राज्य सरकार है। तो अगर शत्रु संपत्ति घोषित हुई तो रेलवे की संपत्ति कैसे थी? ये देखिए ना अब, तो ओवरहेड टैंक रेलवे की संपत्ति में कैसे बना पानी का, सीवर लाइन रेलवे की संपत्ति में कैसे बनी? तो ये ये भी भारतीय जनता पार्टी के लोग तो ऐसी मानसिकता के हो गए, इन पर तो अब हमको तरस आने लगा कि क्या आप इतना गिर सकते हैं कि किसी को मकान और रोटी और कपड़ा और मकान के बीच भी आप धर्मों को गड़लाने लगे, तो ये तो बड़ी ही अनहोनी बात हो गई। Uttarakhand जैसा प्रदेश जिसने के टिहरी जैसी जगह का विस्थापन देखा, और हम सब लोगों ने विधानसभा में सुमित जी की मदर उस समय मंत्री थी और हम विधायक के रूप में मैं था, हम लोगों ने उनकी लड़ाइयाँ लड़ी हैं। वहाँ कौन सा हिंदू मुसलमान था? ये हिंदू मुसलमान की बात करने की बातें तो ये भारतीय जनता पार्टी को शोभा देती हैं, देश के किसी अन्य दल को और कोई ऐसी बात नहीं करता। नफरत फैलाना छोड़ो, यही तो राहुल जी कह रहे हैं, नफरत छोड़ो भारत जोड़ो।
जी सुमित जी, आप वहाँ के स्थानीय विधायक, एक आखिरी सवाल है कि आपको लगता है कि उत्तराखंड सरकार को भी इसमें पार्टी बननी चाहिए थी?
ये तो पहले दिन से मांग है और आज भी, अभी भी समय है, क्योंकि आज जो supreme court की न्यायिक प्रक्रिया जो हमने समझी है कि अब supreme court ही निस्तारण करेगा इसका और supreme court सुनेगा इसको धैर्य से, ध्यान से, जितना मेरा मानना है, क्योंकि पचास हज़ार लोगों के भविष्य, उनके मुस्तकबिल का सवाल है। तो अवश्य अभी भी अवसर है राज्य सरकार पे कि इंटरवेंशन वो अपनी डाले, इसमें आगे खड़े हो, उसमें खतौनियां हैं जो तहसील से निकाली जाएं और उसमें दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा अगर रेलवे और राजस्व विभाग संयुक्त सीमांकन करा दे तो पता लग जाएगा कि सरकारी भूमि कितनी है, रेलवे की भूमि कितनी है। रेलवे को अतिक्रमणकारी बनाकर राज्य सरकार वहाँ के नागरिकों का हक छीनना चाह रही है। तो ऐसा विकास किसको चाहिए? ट्रेन में भी तो लोग ही सफ़र करते हैं। एक तरफ प्रधानमंत्री जी कहते हैं चप्पल पहनने वाले हवाई सफ़र करेंगे, और इतनी ठंड में जिन लोगों पे चप्पलें हैं उनको तोड़ के वहाँ पे अगर रेलवे लाइन बनाना विकास है तो ये विकास मेरी समझ के परे है।
शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए Uttarakhand के Haldwani से विधायक सुमित हृदयेश और इसके अलावा अगर बात करें तो काजी निजामुद्दीन जो कि मैंगलोर से विधायक हैं, लगातार विरोध कर रहे हैं जो इस तरीके से नैनीताल हाई कोर्ट का आदेश आया और आज supreme court में इस मामले की सुनवाई होनी है। अब देखना होगा कि क्या कुछ supreme court अपना आदेश देता है। कृष्ण वीरपाल रावत के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, दिल्ली।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।